सफल बने, समर्थ बने, पावन बने जीवन। मीठी मुरली सुन के पाए सुख सघन। आज का चिंतन, आज का चिंतन।
ओम शांति। गुड मॉर्निंग। ज्ञान का सागर शिव बाबा, सर्वशक्तिवान परमपिता परमात्मा। आज हम बच्चों को कह रहे हैं, तीन बाप का राज सबको कहानी मिसल सुनाओ। जब तक बेहद बाप को पहचान कर पावन नहीं बन रहे, तब तक वर्षा नहीं मिल सकता। साथ में बाबा पूछ रहे हैं, बाबा बिल्कुल ही नया है, उसने तुमको अपना कौन सा नया परिचय दिया है? बाबा कहते हैं, बाबा को मनुष्य ने हजार सूर्य से भी तेजोमय कहा, लेकिन बाबा कहता है मैं बिंदी हूं। तो नया बाबा हुआ ना। पहले अगर बिंदी को हाँ कोई देख ले, मतलब बिंदी का साक्षात्कार होता है, तो कोई मानता ही नहीं। इसलिए जैसे जिसकी भावना होती है उन्हें वैसा ही साक्षात्कार हो जाता है। आज बाबा ने बहुत प्यारा सा गीत याद किए हैं, ओम नमः शिवाय। बाबा कहते हैं निराकार शिव भगवान उवाच। सिर्फ भगवान उवाच कहने से कृष्ण का नाम याद आ जाता है, क्योंकि आजकल भगवान सब भाव पड़े हैं, इसीलिए निराकार शिव भगवान उवाच कहते हैं। गॉड फादर कहा जाता है। निराकार भगवान उवाच किसके प्रति? निराकार बच्चों मतलब रूहों के प्रति। रूहानी भगवान उवाच व ईश्वर वाच यह अक्षर शोभता नहीं है। निराकार भगवान उवाच शोभता है। अब घड़ी घड़ी तो नहीं कहेंगे, यह है गुप्त बातें, इनका चित्र निकल सका है। माने जो बाबा गुप्त है, इनका चित्र कैसे निकल सके? नहीं निकल सके। बिंदी बनाकर भगवान उवाच लिखें तो कोई मानेंगे नहीं। भगवान के यथार्थ धाम रूप देश काल को कोई जानते ही नहीं। अगर बाप को जान जाए तो रचना को भी जान जाए, परंतु ना जानना ही उन्हों का ड्रामा में नोंधा हुआ है।
क्योंकि तभी तो आकर बाप कहते हैं, मैं पुरानी दुनिया को नया बनाता हूँ। पुरानी दुनिया में रहने वाले मनुष्य नई दुनिया में रहने वाले मनुष्य को पूजते हैं। तुम बच्चों को समझना है, जबकि ऋषि मुनि आदि सब कहते हैं, हम रचता और रचना को नहीं जानते। फिर तुमने कहाँ से जाना? अगर तुम बाप को रचता को जानते हो तो हमको नॉलेज दो। बाबा कहते हैं, यह दुखधाम है और कोई संन्यासी लोग तो वर्षा दे ही नहीं सकते। तुम बच्चे को बाप से वर्षा मिल रहा है, नई दुनिया का वर्षा अर्थात सुख देने, तो जरूर दुख खत्म हो जाएगा। अब इस दुख धाम का विनाश होना है। नई दुनिया ही अब पुरानी हुई है, फिर नई बन जाएगी। नई दुनिया को सतयुग, पुरानी दुनिया को कलयुग कहा जाता है। नई दुनिया में जरूर मनुष्य थोड़े होने चाहिए। सतयुग में एक ही धर्म था, इस समय अनेक धर्म है, दुख भी है। सुख से दुख, दुख से फिर सुख होता है। यह खेल बना हुआ है। बाबा कहते हैं दुख कौन देता है? हाँ, ये तो रावण देता है। बाबा कभी दुख नहीं देते। बाबा कहते हैं वहां अपवित्र कोई होते नहीं। कहाँ? नई दुनिया में सब निर-, निर्विकारी होते हैं, मतलब निर्विकारी बने होते हैं। बाबा कहते हैं सबको बताओ, भारत जो स्वर्ग नई दुनिया थी वो, वो पुरानी हो गई है। रचयिता तो बाप ही है। वो खुद कहते हैं मैं ब्रह्मा द्वारा नई दुनिया की स्थापना करता हूँ, बच्चों को एडॉप्ट करता हूँ। ब्रह्मा का नाम ही है, क्या नाम है? प्रजापिता ब्रह्मा। तो जरूर इतने बच्चों को एडॉप्ट ही करेंगे, जैसे सन्यासी फॉलोअर्स को एडॉप्ट करते हैं, पुरुष स्त्री को एडॉप्ट करते हैं कि तुम मेरी हो। यहाँ भी तुम कहते हो शिव बाबा मैं आपका हूँ, आप मेरे हो। घर बैठे भी बहुतों को टच हो जाता है। फिर क्या कहते हैं कि भल बाबा हमने आपको देखा नहीं, क्योंकि बंधन में हूं, आ नहीं सकती, परंतु मैं हूं आपकी। तुम बच्चों को समझाना चाहिए कि भारत स्वर्ग था, ये लक्ष्मी नारायण स्वर्ग का मालिक थे। जरूर डिनास्टी चली होगी, नई दुनिया में नया राज्य था, अब नहीं है।
बाबा कहते हैं, अभी तुम संगम पर हो, नई दुनिया स्थापना होती है, उसके लिए तुम पुरुषार्थ कर रहे हो। बाबा कहते दो बाप का राज भी कहानी मिसल सुनाना चाहिए। सतयुग में है एक बाप, बेहद के बाप को याद करते ही नहीं क्योंकि सुखधाम है। द्वापर में है दो बाप, लौकिक बाप होते भी परलौकिक बाप को याद करते हैं। आत्मा ही अपने बाप को याद करती है क्योंकि आत्मा ही दुख सहन करती है। पुण्यात्मा पापात्मा आत्मा ही सुनती है। संस्कार आत्मा में है, जिसमें दैवी संस्कार नहीं है वह दैवी संस्कार वालों का गायन करते हैं। गाया भी जाता है, आप ही पूज्य आप ही पुजारी। पुजारी बनते हैं तो गाते हैं, मुझ निर्गुण हार में कोई गुण नहीं, उसमें गुण है हमारे में नहीं। पूज्य सो पुजारी, तुम ही पूज्य सो देवता थे, फिर तुम ही पुजारी बनते हो चौरासी जन्म के लिए। आधा कल पूज्य आधा कल पुजारी, हिसाब समझाना पड़े। देवता क्षत्रिय वैश्य शूद्र, इस समय हम ब्राह्मण हैं, मतलब बीके हैं। अभी बाप आया है घर ले जाने। ड्रामा अनुसार सबको घर जाना है। पहले सूर्यवंशी, फिर चंद्रवंशी, फिर वैश्यवंशी, फिर शूद्रवंशी बन जाते हैं। वो है निराकार आत्माओं का झाड़, यह है साकारी मनुष्य का झाड़। ब्राह्मण देवता क्षत्रिय वैश्य शूद्र, इसमें सारा विराट रूप आ जाता है। ब्राह्मण वृद्धि को पाते हैं। रुद्रमाला और विष्णु की माला बनेगी। ब्राह्मण की माला नहीं कह सकते क्योंकि बदलते रहते हैं, इसलिए रुद्रमाला पूजी जाती है। यह है नई बातें। यह बातें कोई की बुद्धि में जरा भी नहीं है। कल्प की आयु लाखों वर्ष कह देते हैं, इसलिए तुम्हारी बातें सबको नई लगती है। नई दुनिया के लिए नई चीजें मिलती है। बाबा भी वास्तव में नहीं आए, वो कहते हैं नाम रूप से न्यारा, या कह देते हैं हजारों सूर्य से भी तेजमय। सो तो जरूर जैसी भावना होगी वैसे साक्षात्कार होगा। बाबा फिर से कह रहे हैं बिंदी का साक्षात्कार हो तो कोई माने ही नहीं। समझने की बात है, अगर बिंदी दिखाई भी देगा समझ नहीं सकता है कोई। यह सब बातें नहीं होने के कारण मुझते हैं।
जो यहाँ कहोगे उनकी सेपलिंग लगेगी। तुम बच्चों ने अब अच्छी तरह समझा है, परलोकी बाप के लिए भी समझाना है। बाबा कहते हैं रावण पांच विकारों को कहा जाता है, और वो विकार कहाँ है? आत्मा में ही पांच विकार है जिसका पुतला बनाते हैं। तुम जानते हो अभी यह दुख फिर सुख में जाना है, है तो जरूर बाप आकर ले जाएंगे। वही पतित पावन जैसे दूसरी आत्मा आती है वैसे यह भी आते हैं। श्राद्ध खिलाते हैं तो आत्मा को बुलाते हैं। ब्राह्मणों को ही अपने बाप की आत्मा समझ सब कुछ करते हैं। समझते हैं वो आत्मा आती है, आत्मा बोलती है हाँ इनका आना न्यारा है, यह है भगवान का रथ। भगवान भी कहते हैं, भागीरथ कहते हैं पानी की बात नहीं है, यह तो सारे ज्ञान की बात। बाप समझाते हैं साधारण तन में प्रवेश करता हूं। तो बाप कहते हैं बच्चे ये अंतिम जन्म पावन बनेंगे तो विश्व का मालिक बनेंगे। कितनी बड़ी कमाई है। बाप कहते हैं धंधा आदि भले करो, सिर्फ मुझे याद करो। पावन बनो तो योग बल से तुम्हारी खाद निकल जाएगी, तुम स्वतः प्रधान बन जाएंगे, एक रस कर्मातीत अवस्था बन जाएगी। तो आज बाबा हम बच्चों को धारणाओं में कहते हैं योग बल से आत्मा को स्वतः प्रधान बनाकर एक रस कर्मातीत अवस्था तक पहुंचना है। याद की गुप्त मेहनत करनी है, एकांत में पढ़ाई करनी है। बाप से मुक्ति जीवन मुक्ति का वर्षा लेने के लिए इस अंतिम जन्म में पवित्र जरूर बनना है। आज बाबा हम बच्चों को वरदान दे रहे हैं। एक पॉइंट शब्द की स्मृति से मन बुद्धि को नेगेटिव के प्रभाव से बचाने वाले नंबर वन विजयी भव। वर्तमान समय विशेष माया का प्रभाव मन में नेगेटिव भाव और भावना पैदा करने का यथार्थ महसूसता को समाप्त करने चल रहा है, इसलिए पहले से ही सेफ्टी का साधन अपनाओ। इसका विशेष साधन है सिर्फ एक पॉइंट शब्द। कोई भी संकल्प बोल व कर्म व्यर्थ है तो उस पॉइंट लगा दो, तब नंबर वन विजयी बन जाएंगे। माया के स्वरूप को पहचानो, सीजन को पहचानो और स्वयं को सेव कर लो।
आज बाबा हम बच्चों को स्लोगन दे रहे हैं, संगम पर जिन्हें सेवा का श्रेष्ठ भाग्य प्राप्त है वही पद्मा पदम भाग्यवान है। तो आज की मुरली के अनुसार हम सोमान लेंगे, मैं विजयी रत्न हूं, मैं आत्म सितारा विजय रत्न हूं। मुरली को और गहरी रीति से चिंतन करते हुए निरंतर शिव बाबा की याद में रहना है और सबको बाप का परिचय देना है। तीन बाप की कहानी सुनाना है, एक शरीर का बाप, दूसरी जो ये संगम युग में है ब्राह्मण जो टाइटल मिला है उसका बाप ब्रह्मा बाबा, और तीसरी सभी आत्माओं के पिता पारलौकिक बाप। मुस्कुराते रहिए, आगे बढ़ते रहिए, पुरुषार्थ करते रहिए, खुश रहें, स्वस्थ रहें, मस्त रहें। ओम शांति, ओम शांति, ओम शांति।